जिस चीज की कलपना कर सकता है उसे यह हासिल भी कर सकता है रहस्य के ज्यान और आकरशण के नियम को जीवन के हर छेतर में लागू किया जा सकता है यह प्रक्रिया हर उस चीज पर लागू की जा सकती है जिसे आप पाना चाहते हैं इसमें पैसा भी शामिल है पैसे को आकशित करने के लिए आपको दौलत पर ध्यान केंद्रित करना होगा जीवन में ज़्यादा पैसे पाना असंभो है अगर आपका ध्यान इस तरफ हो कि आपके पास परियाप्त पैसे नहीं है इसका मतलब है कि आप अपने दिमाग में ये विचार सोच रहे हैं कि आपके पास परियाप्त पैसे नहीं है कम पैसे पर ध्यान के इंद्रित करेंगे तो आप अपने जीवन में ऐसी परिसितियां उत्पन कर देंगे जिन में आपके पास कम पैसे होंगे दौलत मंद बनने के लिए आपको धन की प्रचूरता पर ध्यान केंद्रित करना होगा आपको अपने विचारों से एक नया संकेत भेजना होगा ये विचार इस तरह के होने चाहिए कि आपके पास इस समय परियाप्त से जादा है दर असल अपनी कलपना को उनान भरने दे और यह यकीन करें कि आपके पास इस वक्त अपनी मनचाही दौलत है ऐसा करना बहुत मज़ेदार होता है आप ध्यान देंगे कि जब आप दौलत पन होने का नाटक करेंगे और खेल खेलेंगे तो आप ततकाल पैसे के बारे में बेहतर महसूस करने लगेंगे और जब आप पैसे के बारे में ज्यादा अच्छा महसूस करेंगे तो पैसा आपके जीवन में प्रवाहित होने लगेगा